तहसील के खापा क्षेत्र के गुमगांव मैग्नीज खदान में पिछले अनेक समय से चली आ रहे मांगों को लेकर क्षेत्र के लोकप्रिय नेता और राज्य के पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, क्रीड़ा और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार के नेतृत्व में सावनेर तालुका युवा कांग्रेस और खापा नगर के सामाजिक कार्यकर्ताओं ने 18 दिसंबर 2021 को सुबह 7 बजे से गुमगांव मॉयल के गेट पर भव्य आंदोलन का आयोजन किया है।
ज्ञात हो कि क्षेत्र की गुमगांव मॉयल मैंगनीज खदान व्यवस्थापन द्वारा मेडिकल अनफिट आश्रितों को सेवा में समाविष्ट न करना, स्वेच्छा सेवानिवृत्ति अनुकंपा के तहत आश्रितों को सेवा में समाविष्ट करने में विलंब करना, ठेकेदारी कामगारों को स्थायी करना आदि के साथ साथ स्थानिक सुशिक्षित अशिक्षित युवा बेरोजगारों के रोजगार में प्राधान्य देना आदि मांगों को लेकर एक दिवसीय माइन बंद आंदोलन का आयोजन किया गया, जिससे गुमगांव मॉयल प्रशासन के माथे पर बल पड़ने लगा है। 18 दिसंबर को होने वाले उक्त आंदोलन से पहले मॉयल प्रशासन और आंदोलनकारियों के बीच बातचीत से मसला हल करने की सावनेर उप विभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे और तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने पहल करते हुए तहसील कार्यालय सावनेर में 16 दिसंबर को दोनों पक्षों की संयुक्त बैठक लेकर हल निकालने का भरकस प्रयास किया, लेकिन स्थानिक मॉयल प्रबंधन द्वारा आंदोलनकारियों की मांगे उनके कार्यक्षेत्र में नहीं होने की बात कही। लेकिन स्थानिक मॉयल प्रबंधन द्वारा आंदोलनकारियों ने मांगे उनके कार्यक्षेत्र में नहीं होने की बात कही और आंदोलनकारियों की उक्त सभी मांगों को केंद्रीय प्रबंधनों को अवगत कराकर उनसे बातचीत चलने की बात कही, जिससे आंदोलनकारियों ने स्थानिक गुमगांव मॉयल प्रबंधन का टालमटोल रवैया बताते हुए आंदोलन पर अड़े रहे। तो वहीं उप विभागीय अधिकारी और तहसीलदार ने गुमगांव मॉयल से आए प्रतिनिधि अधिकारियों को उनके द्वारा आंदोलनकारियों की मांगों के प्रति किए जा रहे प्रयासों की की जा रही कार्यालयीन कार्रवाई की जानकारी लिखित तौर पर उपलब्ध कराने की बात कही, जिसे आंदोलनकारियों ने मान ली, लेकिन शांतिपूर्वक आंदोलन पर अड़े रहे। आयोजित इस द्विपक्षीय वार्ता में पंचायत समिति सावनेर के बीडीओ दीपक गरूर, गुमगांव मॉयल की ओर से खान प्रबंधक आर ए खान, नितिन फगनीस, राजेश भट्टाचार्य, क्रमिक अधिकारी ललित अरसड़े, तो वहीं आंदोलनकारियों की ओर से बेजनाथ डोंगरे, राजेश खंगारे, अमित राय, मनोज बसवार, तहसील कार्यालय के नाजर जय सिंह राठौर, खापा पुलिस स्टेशन के खुफिया अधिकारी आदित्य सहभागी हुए। वहीं 18 दिसंबर को होने वाले इस भव्य आंदोलन में क्षेत्र के सभी सुशिक्षित, अशिक्षित, बेरोजगार युवाओं को ज्यादा से ज्यादा संख्या में उपस्थित रहने का आह्वान खेमराज बारापात्रे, मृणाल हरडे और नामदेव गजभिये ने किया है। सावनेर से BCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।